हेलो फ्रेंट्स वेल्कून टू माई चलो राम टेकनिकल है अगर आप लैप्टोप ये डेक्स्टोप यूज कर रहे हैं और वहां पर जो आपका कीबोर्ड है वो वर्क नहीं कर रहा है काम नहीं कर रहा है वो प्रूलम आपको कैसी ठीक करना है हम लोग सब इस वीडियो के अ वाले हैं जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो कि यहां पर हमारा नोटपैट ओपन है पर जब भी में कोई की यहां से प्रेस कर रहा हूं कोई भी की यहां पर वर्क नहीं कर रहा है और यहां पर जब भी में विंडोज बटन प्रेस कर रहा हूं तो यहां पर विंडोज बटन भी प्रेस नहीं हो रहा है ठीक है यह प्रोब्लम आपको कैसे ठीक करना है कैसे फिक्स करना है हम लोग सब इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है और पहली बार आए है प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल ऐसी बहुत सारी वीडियो आपको यहां पर मिल जाएंगी चाहिए वो लैप्टॉप, डेक्स्टॉप, यूटॉप करने के बाद आपको क्या करना है, एप्स एंड फीचर्स का एक उप्शन मिलेगा आपको सबसे उपर, ओके यहां पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बद आपको क्या करना है Program and Features का एक option मिल जाएगा आपको right side में यहाँ पर आपको click कर देना है तो friends इसके बाद आपको यहाँ पर control panel home के अंदर आ जाना है यहाँ पर clique कर देंगे इसके बाद आपको क्या करना है अगर आपको ऐसा options नहीं दिख रहे हैं तो यहाँ पर आपको ड्राइगन ड्रॉप करके यहाँ पर अगर कुछ ऐसा दिख रहा है आपको तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको categories के अंदर जाना है और यहाँ पर जो center वाला option है वो आपको select कर लेना है उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर यहाँ पर इस option पर आपको click कर देना है click करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने बहुत सारे options दिखने लग जाएंगे आपको क्या करना है थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर make the keyboard easier to use वाला option पर आपको click कर देना है इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है यहाँ पर जितने भी यह checkbox है उनको आपको uncheck कर देना है अगर यहाँ पर आपके already uncheck है तो ठीक है अगर नहीं है तो आप यहाँ पर सबको uncheck कर दीजिए इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर apply button पर click करना है और ok कर देना है इसके बाद इसको बंद कर देंगे और उसके बाद वापस से हम लोग notpad open करेंगे और यहाँ पर keyboard से कुछ button प्रेस करेंगे तो friends यहाँ पर देखिए मेरा keyboard है जो keyboard है वो work करने लग गया है यहाँ पर सब कुछ option यहाँ पर चलने लग गये है अगर इससे भी आपका problem ठेक नहीं हो रहा है तो एक बार आपको system restart कर लेना है यह setting करने के बाद और आपका keyboard है उसको आपका जो cable है USB cable है वो आपको check कर लेना है कि आपके system के साथ proper attached है या नहीं है अगर friends इससे भी आपका problem ठेक नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है यहाँ पर जो यह keyboard है उसका जो USB port है वो आप change करके देख लीजिए ठेक है एक USB port से दूसरे USB port पर लगा कर देख लीजिए आपके समस्या जो problem ठीक हो जाएगी So I hope आप समझ गए हो गए कि अगर आपको keyboard काम नहीं कर रहा आपके laptop एडेक्स को desktop के उपर वो कैसे ठीक करना है So friends I hope आपका problem ठीक हो गया होगा अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा और हेल्फुल लगाए और इससे आपका problem ठीक हो गया तो please subscribe my channel वीडियो को like करना, share करना और bell icon दुआना ना भूलेगा Thank you so much